कि अब अब लोगों को आपके पतनी यूट्यूब चैनल अग्रीकल्चर ट्रिक्स वाई एंके में हार्दिक स्वागेत करते हैं जैसा कि आप लोगों पता है कि अग्रीकल्चर से रिगार्डिंग कोई भी ट्रिक वोकिरा होती है कोई नया अपडेट वोकिर आता है तो हम क्या फीश इस्ट्रेक्चर है तो उसका जो मेट्रिक्स है वो जारी कर दिया गया है और अपना आज उसी की बात करेंगे कि कौन सी कोलेज के अंदर कितनी सीट है या फिर क्या फीश रहने वाली है तो आपके सामने यहां पर दिखने को मिलेगी तो सबसे पहले मैं बता है आपकी नॉर्मल सीट है तिक हा मतलब है कि पेमेंट के ऊपर है और जो आपकी जितनी इसके बीके दे रखे इसके इन तरक आफ यह बहुत आपको पता ईक जो यह कौलेज का नाम दिया को तौदरी, पर्माराम, गोदरा, एगरिकल्चर को लेच बहारा, हनुमान कट के अ यह किस college से affiliated है या किस university से affiliated है वो है आपके SKRU बिकानेट जिसे की स्वामि कैस्वानार राजस्तान एग्रिकल्चर युनिश्योटी बिकानेट के द्वारा affiliated है यह देखो आप साब देख सकते हो इसके अंतरकत और जो यह college है इस college का type भी साब दिया गया है तो सभी बच्चों के जो मन में confusion था कि कौन सी college private है या government है उसाब दिया गया है affiliated private college तो यह आपकी private college है यहाँ पर college की fees दी गई है 35,000 रुप है यह fees दी गई है यह per semester fees दी गई है उसके अपन बात करेंगे जैसे कि आपको कई चीजों के अंतरकर confusion होगा जैसे कि भादरा college की अपने बात कर दी इसके अंतरकर normal city है 120 city है एसके अरिस से affiliated है यह private college है और इसकी जो fees रहने वाली है वो आप यहाँ पर आराम से देख सकते हो कि आपकी 35,000 पर semester यहां पर कहा रहने वाली है इसके लाहों में next पर बात करूँ तो आपके पास में आती है एपक्स agriculture college आना यह है अनुमान गड़ के अंतरकर इसके अंतरकर भी 120 city है और जो आपकी कौन सी university से एफिडेटेड है वो एसके रिउसे ही एफिडेटेड है यह प्राइवेट कॉलेज है इसकी 25,300 पर semester फीश रहने वाली है ऐसे आप जैसे कि मैं बात करूँ ऑप्शन नमबर चार पे है वहाँ पे आप देख सकते हो बीबी डी जो गॉर्मेंट पीजी कॉलेज चुमनपु इसकी जो फीश है पर semester only for 1200 रुपए रहने वाली है अब आप यहां पर डिफ्रेंस देख सकते हो कि प्राइवेट कॉलेज में और गॉर्मेंट कॉलेज में कितना फीश को लेगा डिफ्रेंस है तो उससे भी आप लगा सकते हो तो यहां पर साफ़ साफ़ यह आपकी चैनल है उसके उपर आपको यह पूरी PDF मिल जाएगी वहां पर आसानी से जाके आप देख सकते हो कि कौन सी कॉलेज प्राइवेट है कितनी सीटे हैं कितनी नौर्मल सीटे हैं कितनी प्राइवेट सीटे हैं तो इसके अंतरकत सबसे बड़ी confusion वाली बात रहती है फ्रेंडो 40. Sorry, यह जो नौर्मल सीट है वो 70 है और जो प्राइवेट सीट है वो 40 हैं तो इसके अंतरकत साथ साह दिया गया है तो जो भी गवर्मेंट सीटे है उनिविशिटिवचे के अंतरकत जमारे काफी बच्छों के message आते हैं कि सर इसके अंतरकत कितनी सीटे incarКак क ni नहीं हैं तो confused ह दाता है तो अपन काउंसलिंग के इसाब से कैसे लगाए कैसे नहीं लगाए और इसकी जो फीस है वो 11600 रुपर मात्र फीस रहने वाली आपके सेमेश्टर इसकी अगर में वही बात करूब पहले भी एक लिट टह ली थी जिसके अंतरकत साफसाफ दिया गया था कि अपन जो नए अपड़ेट आएट था कि नहीं कोलेज यह काँ कहने वाली है तो आपकी जितने भी 29 में को लिए वह भी आपकी बार कांसलिंग के अंतरकत शामिल कर लिए तो उसके सब्सक्राइब दोड़ा पर दोड़ा इसके लाव बात करूं जोधपूर और उद्यपूर और विकानेर और कोटा इन पाचोई अंतरगत आने वाली कोलेजों के जो भी आपकी खुलेगी 29 उनकी दी गई है और इनकी फीस है दो फीस इस्टेक्चर अभी तक इनके अंतरगत शो नहीं की गई है तो वह जल्दी ही शो कर दी जाएगी और जितनी भी यह कोलेश टाइप है वह कौन सी आप की गवर्मेंट कोलेज है तो आपको यह कता ही मन के अंतरगत नहीं लाना है कि जो नहीं कोलेजेश खुली है वह प्राइवेट है या गवर्मेंट है इसके लाव मैं बात करूँ जो अधर न्यू प्राइवेट कोलेज जो एफिटेट है नहीं कोलेज है तो उनकी में बात क हूँ तो जैसे कि आपके यह सोरभ एग्रिकल्चर को लेज खेड़ा खेड़ा तेसिल जो करूली के इंतरकत है जो नॉर्मल सीटे हैं साट है यू कोटा दौरा एग्रिकल्चर इनिश्टी कोटा दौरा फिटेपेट हैं और यह प्राइवेट को लेज है इसकी जो फीस है आपके पास में कितनी है नोजार नोसो इगेतर कुल टोटल सीटे किसकी रहने वाली आपकी जेट की रहने वाली है तो आप लोगों के लिए जानकरी काफी यूसफुल रही होगी अगर यूसफुल रहे तो आप हमारी वीडियो बो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूले थैंको फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्ट वोडियो में नेक्ट अप्डेट के साथ थैंको